राज और RAJ INDUCTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक रहेगा, मैं एक इंफ्रारेड का इंडक्शन कुकटॉप है उसके बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों मैं किसी भी तरह का प्रमोट इंडक्शन का नहीं कर रहा हूँ, बस दोस्तों इसमें कुछ अच्छाई भी है और कुछ बुराई भी है, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ब्रांड नेम है महाराजा सेफ। दोस्तों जो ब्रांड है वो लोकल ब्रांड है, ओके। यहाँ पे इंफ्रारेड इंडक्शन है और इंफ्रारेड कहने का मतलब और नॉर्मल इंडक्शन दोनों में आपको डिफरेंस पता होगा। इंफ्रारेड कहने का मतलब क्या होता है दोस्तों कि इसके ऊपर में ऑल मेटल काम करता है। मेरे लैंग्वेज में आपको समझाऊं, यानी प्लास्टिक को मेटल छोड़ के सभी मेटल इसके ऊपर काम करेगा, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा इसके बारे में फंक्शन दिया हुआ है और यहाँ पे सब बर्तन चलता है। ये हमारे लैंग्वेज में लिख दिए क्योंकि हमारे तरफ ये ज़्यादा ब्रांड के चलती है, तो यहाँ पे लिख दिए कि सब बर्तन चलता है। क्योंकि एक अधिकतम क्या होता है कि गांव तरफ अगर सेल करते हैं ना तो लोग को इंफ्रारेड बोलोगे तब भी विश्वास नहीं होता, तो उनको बताना पड़ता है कि इसमें देखो लिखा है सब बर्तन चलता है, ओके। अब दोस्तों इसमें खामियां क्या है, अच्छाइयाँ क्या है, इसके बारे में बताऊँगा। सबसे पहले दोस्तों देखेंगे, यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में सबसे पहले यहाँ पे मैं इंडक्शन कुकटॉप को बाहर निकालूंगा। बाहर निकालने के बाद दोस्तों इसमें एक वारंटी कार्ड आपको मिलेगी, वंस, वंस ईयर की यहाँ पे वारंटी कार्ड देते हैं। तो दोस्तों इस ये अलग कर देते हैं इसको। सबसे पहले यहाँ पे फोकस करेंगे, इसकी डिज़ाइन भी है, बढ़िया डिज़ाइन है। ग्लास की क्वालिटी देखेंगे, ग्लास की क्वालिटी भी सही है और यहाँ पे दोस्तों फिनिशिंग भी है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसके पीछे के जो प्लास्टिक बॉडी होती है इसके भी क्वालिटी लगभग में सही है, ओके। अब बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पे खामियां क्या है कि महाराजा सेब का अलग से स्टिकर लगा हुआ है। ये दोस्तों हम इसको ओपन करते हैं, यहाँ पे देखेंगे सूर्या, यहाँ पे सूर्या केन स्टार का है, बट दोस्तों एक हो सकता है प्रिंटिंग में मिस्टेक हो, सब चीज़ महाराजा सेब का है। प्लस दोस्तों यहाँ ग्लास सूर्या केन स्टार का है, तो अलग से यहाँ पे महाराजा सेब का स्टिकर लगा दिया गया है, उसकी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपको मैंने बताया कि ये लोकल टाइप में इंडक्शन है, लोकल इसका हम लोग मैन्युफैक्चरिंग होता है। अभी यहाँ पे सबसे पहले ये कितने वाट की होती है दोस्तों, 2000 वाट की होती है और 2000 वाट की इंडक्शन कुकटॉप है इंफ्रारेड। सबसे पहले मान लो कि इसमें क्या है कि यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे यहाँ पे बेस बना हुआ है ये यहाँ तक पूरी रेड होती है, क्योंकि इसके अंदर में इंफ्रारेड का कॉइल लगा होता है, ओके। और हम यहाँ पे सबसे पहले सप्लाई देते हैं। सप्लाई देने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि हम यहाँ से ऑन करूँगा और यहाँ से फंक्शन क्लिक करूँगा तो 2000 वाट आएगा और ये 2000 वाट में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं धीरे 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 गर्म होना शुरू हो जाएगा, ओके। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे रेड मिल गया, यानी इंफ्रारेड की कॉइल यहाँ पे रेड हो गया। तो हम इसको टेम्परेचर को यहाँ से डाउन भी कर सकते हैं।
कम से कम 300 है और अधिकतम कितना है दोस्तों, आपका 2000 वाट है। बाकी दोस्तों आपके पास यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है, फ्राई का है, वार्म का है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, लगभग छः ऑप्शन दिए हुए हैं। बाकी दोस्तों ऑप्शन तो कोई यूज नहीं करता है। ओके, अब बात करने वाले हैं सबसे पहले दोस्तों, देखिए अगर मान लो नॉर्मल इंडक्शन और इंफ्रारेड के इंडक्शन में, इंफ्रारेड के इंडक्शन लोकल बहुत ज़्यादा आती है। पहले तो दोस्तों कोई ब्रांड नहीं आती थी, सुनने में आ रहा है अभी दो तीन कंपनी जो है वो अपना इंफ्रारेड इंडक्शन कुकटॉप यहाँ पे लॉन्च करती है। ओके, पहले क्या होता था, लॉन्गर का आता था, फेवियानो का आता था, कोनार्क का आता था, बहुत से ऐसे लोकल ब्रांड आती थी जो अच्छा खासा भी चलता था। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो डिज़ाइन किया गया है, मस्त डिज़ाइन किया गया है। कहने का मतलब क्या है, इसकी डिज़ाइन जो है दोस्तों बढ़िया डिज़ाइन किया गया है। ओके, और दोस्तों इसका मैं बताऊं, इसकी पीसीबी की भी क्वालिटी अच्छी है, ऐसा नहीं है कि लोकल पीसीबी, इसकी पीसीबी की क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैं मैं पीसीबी को भी आपको दिखा दूंगा ओपन करने के बाद में। और इसका जो यहाँ पे समझ समझेंगे सबसे पहले, इसका जो वेट है थोड़ा अच्छा खासा वेट है, क्योंकि ग्लास की वेट ज़्यादा है और ये पूरी टच पैड में है। ओके, पूरी इंडक्शन करने मतलब टच पैड में है, कहीं पे भी की पैड नहीं है। कहने का मतलब ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक टच ग्लास लगा हुआ है और ये भी आपका टच पैड में है। अब दोस्तों मान लो कि आप नॉर्मल इंडक्शन यूज करते हो तो आपको अच्छा है, अगर आप इंफ्रारेड इंडक्शन यूज करते हो तो दोस्तों सबसे पहले आप मार्केट में जाते हो तो बहुत सारे कंपनियां इंफ्रारेड इंडक्शन निकाली है। ओके, कहने का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो महाराजा का आता है, सूर्या का आता है, जितने सारे आप लोकल ब्रांड देखते हो सब लोकल ब्रांड है। सूर्या भी ओरिजिनल इंफ्रारेड इंडक्शन नहीं बनाती, सूर्या के नाम से डी आता है। ओके, अब यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों थोड़ा सा इसमें फिनिशिंग, हल्का सा यहाँ पे फिनिशिंग नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये क्या होता है, देखिए जो भी मैन्युफैक्चरिंग होता है हमारे सिटी में होता है, तो इसका जगह करने का मतलब क्या होता है कि जो इसको मशीन से चिपकाते नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मशीन की दिक्कत होती है तो हाथ से इसको चिपकाते हैं ग्लास का। ओके, क्या होता है कि इंडक्शन का पीसीबी अलग से आता है, प्लास्टिक जो अंदर का होता है वो अलग से आता है और ग्लास अलग से आता है और इसकी प्रिंटिंग इंदौर में होती है। ओके, तो दोस्तों क्या होता है कि यहाँ पे जब ग्लास की साइज़ यहाँ पे लगाते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे फिनिशिंग सही नहीं है, ये मेरा है। और दूसरी दोस्तों इसके पीसीबी की क्वालिटी ठीक है मेरे हिसाब से, बाकी आप पीसीबी को मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। फोकस करेंगे सबसे पहले क्या फोकस करना है, यहाँ पे आप पीसीबी का जो डिज़ाइन देखते हैं तो जो सेलो का इंफ्रारेड का इंडक्शन कुकटॉप आता है उसी के यहाँ पे कॉपी है। पीसीबी की क्वालिटी मेरे तरफ से बहुत बढ़िया क्वालिटी है। ओके, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले कंट्रोल पैनल देखेंगे तो डिस्प्ले कंट्रोल पैनल में दोस्तों यहाँ पे एक आईसी लगी हुई है। ये आईसी दोस्तों तीन सेक्शन में है। पहला दोस्तों तो आपका टच का काम करेगा, ओके, दूसरा दोस्तों ये प्रोग्रामर आईसी है, और तीसरा दोस्तों जो यहाँ का सेंस है, जो यहाँ पे सेंसर लगा हुआ है टेम्परेचर को सेंस करता है, इसका जो रेफरेंस है इसी आईसी से मिलेगा। ओके, क्योंकि दोस्तों अब हम यहाँ पे मेन बोर्ड का बात करेंगे। मेन बोर्ड में दोस्तों पावर सप्लाई में यहाँ पे एक आईसी लगी है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका और दूसरी आईसी आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी। अधिकतम क्या होता है कि आप इंफ्रारेड का पीसीबी देखे होंगे तो आठ पिन की दो आईसी लगी रहती है, एक एल एम तीन सौ अंठावन भी लगी रहती है जो एक टेम्परेचर को सेंस करने के लिए लगी रहती है, लेकिन इसमें दोस्तों नहीं है। ओके, और दोस्तों यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ खामियाँ इसके अंदर में क्या है। पहला खामियाँ तो जो आप मेन लीड वायर यहाँ पे देख रहे हो, इसकी गेज देखो, आपका इंडक्शन कुकटॉप कितना एम्पियर लेगा दोस्तों, 2000 वाट में 9 एम्पियर। तो दोस्तों इंडक्शन का जो मेन लीड वायर है, मेन कार्ड है, ये सबसे बुराई है, इसमें सबसे खामियां है क्योंकि इसका लॉन्ग लाइफ ज़्यादा नहीं है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी दोस्तों यहाँ पे डिजाइन पीसीबी तो अच्छा खासा किया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले क्या है, जो यहाँ पे आप फ्यूज़ देख रहे हो, यहाँ पे आप देखोगे तो फ्यूज़ जो लगा हुआ है ये आपका लगा हुआ है टेन एम्पियर का। यहाँ पे फ्यूज कम से कम आपको 12 एम्पियर का लगाना चाहिए, अधिकतम 15 एम्पियर का लगाना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपका जो इंडक्शन कुकटॉप है, जो इंफ्रारेड है, ये 9 एम्पियर का कंज्यूम करेगा, तो यहाँ पे दोस्तों आपको कम से कम 12 एम्पियर का फ्यूज देना चाहिए था। कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, अगर मान लो ओवर ज़्यादा हीट होगा, चाहे ज़्यादा ओवर करेंट आएगा तो आपका फ्यूज ओपन हो जाएगा, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी दोस्तों इसके अंदर का जो प्लास्टिक है, प्लास्टिक की क्वालिटी यहाँ पे अच्छी दी गई है। ओके, यहाँ पे मैं बता सकता हूँ प्लास्टिक क्वालिटी अच्छी दी गई है, और यहाँ पे जो कॉइल की भी क्वालिटी है, कॉइल की भी क्वालिटी अच्छी है। ओके, और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे आप इंडक्शन कुकटॉप देखे होंगे तो कुछ दिन के बाद में यहाँ पे क्या होता है कि ज़्यादा ओवर हीट होने से जो प्लास्टिक है गल जाता है, तो कॉइल आपका समझ लो एक साइड हो जाता है। तो इसमें ऐसा नहीं है, पूरी यहाँ पे बेस के साथ दिया गया है, जैसे आप ग्लास लगाओगे तो कॉइल आपका नीचे जाएगा, ऐसे जाएगा। ओके, तो बेस के साथ में दिया गया है। और उसके बाद में बात करने वाले सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो जो फैन लगी है, फैन आपका स्मॉल फैन है, और फैन जो स्मूथ इसका एयर होगा दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि एयर इस पार ना आए, इसके नाम से यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बेसिंग कर दिया गया है, जो एयर आपका इधर जाएगा। ओके, बाकी दोस्तों इसकी ग्लास की भी क्वालिटी अच्छी है, मैं आपको ग्लास की क्वालिटी भी दिखा सकता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ग्लास की भी क्वालिटी अच्छी है यहाँ पे, ठीक है, मोटाई भी इसकी अच्छी है, और इसमें ग्लास का कंप्लेन अभी तक तो नहीं आया है और ना ही पीसीबी में कंप्लेन आया है, क्योंकि दोस्तों अगर ये पीसीबी में कंप्लेन आएगा तो आसानी से रिपेयर भी हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इसके बारे में बता दिया। अब यहाँ पे इसकी जो प्राइस की बात बता रहा हूँ, सबसे पहले अलग-अलग मार्केट में दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ इसकी प्राइस के बारे में। सबसे पहले दोस्तों मान लो कि आप रिटेल यानी समझ लो कहीं सिंगल पीस लेते हो या सेल करते हो तो आपको 2400 से 2500 रुपया पड़ेगा। और इनपुट कहने का मतलब इसके इंडक् सॉरी इंफ्रारेड का जो इंडक्शन है, इसके इनपुट में जो पीसीबी लगी है, कहने का मतलब क्या है, जो मेन पीसीबी है, क्वाइल है, डिस्प्ले कंट्रोल पैनल है, उसका दोस्तों कम से कम एक साल वारंटी मिलता है। पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये में अलग अलग जगह का अवेलेबल हो जाता है। अगर आप मान लो होलसेल में लेते हो तो आपको दोस्तों होलसेल में कम से कम छः पीस लेने पड़ेंगे। छः पीस की दोस्तों प्राइस क्या होती है, उन्नीस सौ पचास रुपया है। अलग अलग सिटी की प्राइस है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि अगर मान लो आप बड़े सिटी में हो तो आपको कम मिलेगा। जैसे मेरे सिटी में दोस्तों उन्नीस सौ पचास रुपये में होलसेल में यहाँ पे सेल करते हैं। ओके, और दोस्तों इसकी जो थोड़ा सा मेरे को इसका जो प्राइस है ज़्यादा लगा है, क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि इसकी जो ग्लास की क्वालिटी है थोड़ा सा अच्छा दिया गया है और इसकी इंडक्शन की क्वालिटी थोड़ा सा अच्छा दिया गया है। और मैं आपको मान लो आप अपने लिए खुद इंडक्शन लेना चाहते हो इंफ्रारेड का, तो अगर मान लो आप सेलो कंपनी का लो, मैं किसी भी कंपनी का प्रमोट नहीं करना चाहता हूँ, सेलो कंपनी की इतने कि उसमें क्वालिटी अच्छी आती है और नो कंप्लेन होता है। लेकिन अभी तक मैं भी इसको सेल किया हूँ दोस्तों, नो कंप्लेन है, ऐसा नहीं है। अगर आप लोग सिटी के आसपास में अगर आप कंप्लेन आता है तो उसको हम लोग रिपेयर कर देते हैं एक साल की वारंटी में। ओके, बाकी दोस्तों अगर मान लो होलसेल में आप लेते हो तो उसमें आपको वारंटी खुद देना पड़ेगा, हम लोग नहीं देंगे, क्योंकि आपको उन्नीस सौ पचास रुपये में इंडक्शन मिलेगा। और इससे सस्ते भी इंडक्शन आने वाली है दोस्तों मेरे पास, जो आपको मैं अनबॉक्सिंग करूँगा दो तीन चार दिन बाद में आपको वीडियो मिल जाएगा। पीसीबी की क्वालिटी सेम रहेगी, बस थोड़ा सा दोस्तों ग्लास और इसकी साइज अलग रहेगी, छोटी रहेगी। थैंक्स फॉर दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आप कमेंट में बताना दोस्तों कि आपके पास क्या इंडक्शन मिलता है, मिलता है तो दोस्तों कितने प्राइस का मिलता है। थैंक्स फॉर दोस्तों वीडियो।